Hi everyone, eat Sushmita recipe में आपका स्वागत है। आज आप लोग के साथ शेयर करेंगे आलू मटर की सब्ज़ी। तो चलिए बनाते हैं इस रेसिपी को। देरी किस बात की, समय ना गंवाते हुए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल गरम होने देंगे। तेल गरम होते ही इसमें बॉयल आलू डालेंगे। बॉयल आलू को दो भाग में काट लिया था मैंने, अब डाल देंगे तेल में। सारे आलू को डाल दिए हैं। अब इसे मीडियम फ्लेम पर ब्राउन होने तक तल लेंगे। तल लिए हैं, अब इसे निकाल लेते हैं। इसी तेल में हम डाल देंगे तेज़पत्ता एक, पका लेंगे। इसमें डालेंगे बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, दो लौंग, एक दालचीनी डाल देंगे, पका लेंगे इसको। दो सूखा लाल मिर्च डाल देंगे, आधा छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे, पका लेंगे। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। अब हम इसमें बड़े साइज़ का प्याज काट के डाल देंगे, पका लेंगे इसे। अब हम हम लिए हैं लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, प्याज, सभी को ग्राइंडर जार में पीस लेंगे। पीस लिए हैं प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च को डाल देंगे इसमें, मिला देंगे। दो टमाटर लिए हैं, इसे भी ग्राइंडर जार में पीस लेंगे। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। मसाले में डालेंगे आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटी चम्मच मिर्ची पाउडर। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। सभी को मिला देंगे अच्छे से। फ्लेम को मीडियम में रखेंगे। अब हम इसमें मटर डाल देंगे। एक कटोरी से थोड़ा कम है, डाल देंगे मटर को, मिला देंगे। ढक कर मटर को पकाएँगे मीडियम फ्लेम पर। अब हम इसमें टमाटर जो पीस के रखे थे डाल देंगे, मिला देंगे।
ढककर पका लेते हैं और मटर को। अब इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, मिला देते हैं। बॉयल किया हुआ आलू जो हम फ्राई करके रखे थे, डाल देंगे इसमें, मिला देंगे। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। ढककर पकाएँगे मसालों को और आलू मटर सबको। अब हम इसमें दो कप पानी डालेंगे, मिला देंगे। ढककर 10 से 15 मिनट पकाएँगे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो लीजिए, तैयार है आलू मटर की सब्ज़ी। अब हम इसमें हरा धनिया पत्ता डाल देते हैं, मिला देते हैं। तो तैयार है आलू मटर की सब्ज़ी। इस रेसिपी को आप ज़रूर बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye guys.